नमस्कार दोस्तों, हाजिर हैं आपके सामने एक और वीडियो लेकर के जो कि जुड़ी हुई है हरियाणा में पंचायती राज संस्थाओं से जुड़ी हुई है। उनके जो पंच चुनाव होने हैं, पंचायत चुनाव, निकाय चुनाव और जो नगर परिषद, नगर पालिकाओं के जो चुनाव होने हैं, उनसे जुड़ी हुई है। आपने बिल्कुल ठीक सुना है, जो चल रही हरियाणा में पंचायत चुनाव से जुड़ी हुई जो रस्साकसी चल रही है, उस रस्साकसी के दौरान अभी तक कोई ठोस जवाब सरकार नहीं दे पाई है और कोर्ट के दरवाजे से भी कोई लाभ अभी तक हरियाणा वासियों को नहीं मिला है। इसी कड़ी में एक और कील, हम ये कहेंगे कि एक और कील जो है सरकार ने ठोक दी है। अब इसका रिजल्ट क्या रहेगा ये तो नहीं कह सकते, लेकिन हरियाणा में जो पिछड़ा वर्ग ए है उसको एक बार फिर उम्मीद जगी है कि उसको भी पंचायत चुनाव में आरक्षण का लाभ मिलेगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो अगर अच्छी लगे तो आपको लाइक और शेयर करना ना भूलें। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने हरियाणा की जो पंचायती राज संस्थाओं में पिछड़ा वर्ग ए को आरक्षण दिया जाएगा, यह बात उन्होंने प्रेस वार्ता में कही है। उन्होंने कहा कि हरियाणा पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट आने वाली है, आयोग की बैठक हो चुकी है, जैसे ही आयोग की रिपोर्ट आएगी उसे राज्य चुनाव आयोग को भेज दिया जाएगा। उसके बाद राज्य चुनाव आयोग पंचायती राज चुनाव संस्थाओं के चुनाव की तारीखों की घोषणा कर देगा। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने पिछड़े वर्ग को आरक्षण प्रदेश स्तर पर एक जैसा नहीं मिलेगा, बल्कि पंचायती राज संस्था अनुसार आरक्षण मिलेगा। किसी पंचायत में दस पंच बनने हैं तो किसी में कम बनने हैं। पिछड़ा वर्ग की आयोग को अपनी प्रदेश सरकार को सौंप देगा। सरकार उस रिपोर्ट में दी गई सिफारिश के आधार पर आरक्षण तय करेगी। तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि पिछड़े वर्ग आयोग की रिपोर्ट राज्य चुनाव आयोग को भेज दी जाएगी। उन्होंने कहा कि वैसे पिछड़े वर्ग ए का मामला छोड़कर पूरे चुनाव आयोग ने पूरी तैयारी कर ली है। पिछड़े वर्ग को आरक्षण देने की मुख्यमंत्री की घोषणा से यह साबित हो गया है कि हमने जो आपको रिपोर्ट पहले बताई थी वो सही साबित हुई है। पिछड़े वर्ग का आयोग की रिपोर्ट आने के बाद ही पंचायत चुनाव की प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। तो मुख्यमंत्री ने कहा हाँ, जैसे ही ये रिपोर्ट आ जाएगी इसके बाद चुनाव की प्रक्रिया आगे बढ़ेगी। आयोग की रिपोर्ट का पर आरक्षण अगर 5 सितंबर तक हो गया तो 30 सितंबर तक चुनाव पॉसिबल है। हरियाणा पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट पर अगर आगामी पंचायत 5 सितंबर तक आरक्षण का फैसला हो जाता है और पंच, सरपंच, पंचायत समिति सदस्य, जिला परिषद सदस्य, पंचायत समिति अध्यक्ष और जिला परिषद प्रधान पद के आरक्षण का फैसला हो जाता है तो आगामी 30 सितंबर तक चुनाव हो सकते हैं। हम फिर कहेंगे अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन ये फिर भी कयास लगाए जा रहे हैं। तब भी गुरुग्राम और सिरसा जिला परिषद के अलावा गुरुग्राम जिले की दो पंचायत समितियों के चुनाव बाद में करवाने होंगे। इनकी वार्डबंदी होने में अभी भी समय लगेगा।
तो ये थी पूरी खबर जिसमें हमने आपको बताया कि हरियाणा में जो पिछड़े वर्ग ए है उसकी आरक्षण को लेकर की क्या नीति सरकार अपना रही है और पिछड़ा वर्ग आयोग ने रिपोर्ट में क्या कहा। इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।